हलो दोस्टों कैसे हैं बहुत दिनों बाद आज हम फिर से बात करने वाले हैं मानके चलता हूँ कि दिल्ली पॉलिटिक से बाहर निकल चुका है अब थोड़ी काम की बाते करते हैं तो आज का मेरा topic है कि अगर आप company चलाते हैं, मैं company की बात कर रहो हूँ, क्योवल क्योवल company की बात कर रहो हूँ, अगर आप company चलाते हैं, तो अभी हमारे finance minister ने बहुत अच्छा, जो महिला finance minister है हमारी देश की, उन्होंने एक announcement किया, कि अब आपको tax benefit मिलने वाला है, बहुत अच्छी बात थे तो आज मैं हिमांची कुमार आज मैं इस टॉपिक पर बात करने वाला हूं कि यह क्लेम आप कैसे लेंगे यह ना समझे कि केवल अनॉंस्मेंट हो गया और यह बेनिफिट आपको मिल गया थोड़ी सी महनत थोड़ी सी समझदारी और आप टैक्स बचा सकते अगर यह समझदारी आप नहीं रखते हैं तो टैक्स का नुकसान हो सकता है तो मैं बात करने वाला हूं एक नया सर्कुलर आया है 12-2020 को सर्कुलर नंबर है 10-2020 इसमें कहा गया कि इन्होंने एक नए तरह का फॉर्म लेकिया है 10IC और 10ID इसमें बात करेंगे कि क्या है क्या न लेना है लोर टैक्स का जो गौर्नमेंट ने अनौंस किया है 22% 15% फॉर्द मैनुफाक्टरिंग उसको लेने के लिए आपको सबसे ज्यादा जरूरत है इस फॉर्म को फाइल करने के लिए तो हम डिटेल में बात करेंगे और यह भी बताएंगे कि यह फॉर्म कहा है कैसे फ पहले से हैं कंपनी और उनको इस बेनिफिट लेना है और उनका टर्णोवर 400 क्रोर के नीचे है तो आपके लिए जो टैक्स रेट है वो तो कम हो गया लेकिन आपको उसके लिए 115BAA में क्लेम करना होगा साथ के साथ एक फॉर्म है 10IC 10IC आपको फाइल भी करना पड़ेगा electronically आपके digital signature के थुरू या OTP के थुरू भी आप कर सकते हैं अभी है क्या देखिए गौर्णमेंट ने कहा कि यह tax benefit हम उनको देंगे जो कि 10IC फाइल करेंगे except manufacturing company manufacturing के लिए मैं अलग बात करूँगा 115BAB उसमें अलग बात की गई है तो क्या है भाई इसमें बहुत सिंपल है एक form गौर्णमेंट ने अनौंस किया जिसमें कहा कि हमें बहुत तरह की detail चाहिए आपसे और वो detail क्या क्या चाहिए तो पहली चीज़ कंपनी का नाम चाहिए उसके लावा international financial service center है क्या कोई उसके बारे में पूछा गया और इस तरह की और भी detail पूछी गई एक form no.10IC में ये form आपको fill करके before due date, due date जो इसमें कहा गया है due date को जो बारे में बात की गई है जो section 1391 का date है वही उठा के कहा गया है यानि कि जो date filing है return filing की जो date होती है उसके पहले है form file करना है ये form online file करना है पहली चीज और principal director of income tax और director general को इस case में कहा गया है कि उनको आपको जमा करना है ये अभी तक online available नहीं है लेकि form का जो format था 10IC available कर दिया गया लेकिन मैं उमीद करता हूं कि कुछ दिनों के अंदर ये बहुत जल्दी आपके dashboard में दिखने लग दूसरी चीज ये थी बात उनके लिए जो की company चलाते हैं except manufacturing अगर आप manufacturing के अलावा है तब ये आपके लिए applicable है otherwise नहीं है अब इसका benefit यह है कि अगर आप ये form file कर देते जो आपका net tax होगा 25.17 ही होगा इस return file करने इस form को file करने के बाद क्यों क्योंकि tax rate reduce कर दिया गया था अब अलग तरह के sales और charges है उसको मिला के 25.17 tax आपका आएगा दूसरी चीज अगर आप ये file नहीं करते हैं तो ये benefit आपको avail नहीं कर पाएंगे अब हम बात करते हैं वैसी company वैसी company जो की manufacturing में उनके लिए rate 15% का है लेकिन वो भी rate आपको अगर देखें gross up करेंगे तो 17.01 के पास आएगा अब इनके लिए क्या कहा गया इनके लिए नया section लाए गया 115 BAB और इनके लिए नया form दिया गया form 10 ID वो भी आपको दिखेगा उसमें भी approximately procedure same है उसमें भी आपका address, pen number, आपके business nature और अलग अलग category की information मांगेगा, date of incorporation मांगेगा और इसको भी आपको file करने के जरूरत है तो ये भरम में ना रहे है कि government ने जो benefit announce किया है वो आपको ऐसे ही मिल जाएगा आपको इसके लिए थोरी सी महनत आपको यातोखोद या अपने professional के तुरू करने के जरूरत है और 10IC या 10ID आपको file करना mandatory है अगर आप file नहीं करते हैं तो आप eligible नहीं है ये benefit लेने के लिए यानि कि अगर आप देखें जो बाते कहीं जा रही है कि tax rate काफी कम हो गया हमारे दिसमें वह बात सचाई भी है लेकिन उसके लिए ये form file करना mandatory है क्योंकि CVDT ने बहुत clear सब्दों में इसके बारे में बात कर दिया है कि इसके बिना आपका काम नहीं चलने वाला है यानि कि अगर आप इस section का सहारा लेते हैं 115B AA आपका tax rate 22% लेकिन effective tax rate कुछ और होगा क्योंकि अलग-अलग sales जूर जाएंगे अगर आपका opt करते हैं BAB तब आपका 15% का अधर के लिए 30% है साथ के साथ अगर आप section 15B में हैं तो 25% का तो मैं 15B की बात नहीं का रख सो 15B की लेकिन अगर ये दो benefit आपको lower tax rate का benefit लेना है तो आपको याद रखें कि आपको ये return आपके 1391 के date के पहले यानि की 30th September के पहले file करना होगा otherwise आप eligible नहीं होंगे तो हो सकता है कि दिल्ली politics में ये इतना महौल गरम था कि आप इन सब तरह की चीज़े से miss कर गया लेकिन मैं ये return फिर से दे रहा हूँ कि अगर आप business में या manufacturing में और जो lower tax lab का benefit लेना चाहते हैं तो ये form file करना आपके लिए नियतान्त आउस्यक है mandatory है otherwise ऐसा ना हो कि ये benefit लेने से आप चूक जाएं दूसरी चाहते हैं तो ये उनके लिए benefit दिया गया है कि अगर आप 1 October 2019 के बाद incorporate करते तो ये 15% का slab आपको मिलेगा manufacturing में यानि ये lowest rate दे दिया गया manufacturing के लिए अगर आपकी company incorporate होती है 1 October 2019 के बाद तो मोटा मोटी मैंने सारे point cover कर दी है अगर आपको इसका benefit लेना है lower tax का तो आपको ये form file करना mandatory है अगर आपको कहीं भी कोई परिशानी आ रहे हो तो आप comment box में आके हमें comment कर सकते हैं साथ के साथ हम fire tv, android tv, apple tv और recently हम geo tv पे भी live हो चुके हैं तो अगर आप किसी भी platform पे viewer हैं तो आप वहाँ भी जाके हमारे videos को देख सकते हैं तो आज के लिए तना ही बहुत बहुत धन्यवाद, thank you